MIUI 12 का EU का latest update आ चुका है हमारे devices के लिए जो कि officially 26 device को ये support करता है अब फिलाल मैंने जो एक EU का official build उच किया है जो कि Redmi Note 7 Pro के device के अंदर flash किया है और दोसा एक EU का port ROM जो कि Redmi Note 4 device के अंदर मैंने जो flash किया है और ये जो official EU का update है जो कि Redmi Note 7 Pro device के लिए है इसमें क्या कुछ change देहने को मिलता है और साथ-साथ इस EU का क्या change log है अगर आप 26 devices को EU में से किसी एक device के अंदर flash करते हो ताप को क्या कुछ है जो changement देहने को मिल जाता है change log के हिसाब से तो वीडियो को फूल एंड टक वाच करते रहें ताकि मैं आपको complete details से सको इसके change log से रिगार्डिंग, performance से रिगार्डिंग और नए features changes से रिगार्डिंग Hello everyone, I am MK and you are watching Take Office और इस वीडियो में बात करने में मेलें MIY12 के EU के update के बारे में जिसका build नमर आपको 20.5.28 डिखनी को मिलता है जहां पर मैं एक port room यूज कर रहा हूँ, note 4 के अंदर और एक official build यूज कर रहा हूँ, जो कि note 7 pro के अंदर है तो यहां पर हम देखेंगे क्या कुछ नया डिखनी को मिलता है, differences, क्या change log है और supportable device तो सबसे पहले आते हैं all aspects के उपर, जहां पर आप देखें तो यह model name निखाई देता है device का, जो कि यह 26 डिवाइस को support करता है, तो वीडियो को एंटर को watch करता है, ताकि आपको device list भी देखनी को मिलता है, change log भी और change भी, यहां पर security patch है, जो देखनी को मिलता है note 7 pro के लिए latest 2021 का, वहीं पर जो यह port rom note 4 के लिए 2021 का देखनी को मिलता है, यानि यह जिस device support किया गया है, उसका security patch update नहीं हुआ है, जबकि official EU का यहां पर update हो गया है, इसका मतलब यह है कि जो 26 devices हैं, उनमें से किसी किसी device का आपको latest security patch देखनी को मिलेगा, तो किसी का older देखनी को मिलेगा वहीं पर जो यहां पर आपको official जो brief का default करने ला था अक्सर वो यूज किया गया है, जबकि इस port rom के अंदर lineage का है जो करने यूज किया गया है, वहीं पर यह 6GV वरिजन है और यह 4GV वरिजन में फिलाली यूज कर रहा हूँ, इसे जो officially है जो चाइना के ओर से देखनी को म मिलते हैं, जो कि common है, तो सबसे पहले हम switch करेंगे इसके चेंडलों के उपर देखते हैं क्या कुछ नया है, तो ऐसे चेंडलों का मैंने already a screenshot ट्रिक कर लिया है, जो कि आपको में show कर सकता हूँ, यहां पर सबसे पहले आप चीज अगर नजर डालते हो तो देखनी को मिल जात है, पारसल screenshot का feature, जो कि इसके अंदर available है, इसके अंदर available है तो बहुत साई devices के अंदर है, यह कुछ इस तरीके से काम करता है, कि अगर आप अपने triple finger को swipe down करते हो नीचे की और तो आपका screenshot क्लिक हो जाता है, यह दोनों devices के अंदर काम करता है, लेकिन अगर आप यहां पर triple finger क को hold करते हैं कुछ इस तरीके से, तो आपको नया option enable देखनी को मिलेगा, जहां पर अलालग shape दिये गए हैं, कुछ इस तरीके से, तो आप different type के shape के screen suit जो click कर सकते हो, जो कि इस port roam के अंदर भी आपको available देखनी को मिलता है, वस fingerprint को है जो stay करना है और यह features enable हो जाएगा, जो भ out उसे जो crop किये हैं manually, तो यह diet आपको जो advanced features देखने को मिल जाता है, तो यह मुझे कासी अच्छा लगा feature जो कि MIW 12 के इस update में add किया गया है, वहीं पर आप देख सातों के added sound assistance for snapdragon 845 devices, जैसे के मारा POCO F1, बट उसके लिए तो भाई update official आता नहीं है, तो port roam आएगा, तो जैस इसी device में और बागे अपर वाले में, तो 9 Note 7 Pro कनते देखने को मिलता है, नहीं sport roam कनते देखने को मिलता है, नीची को new option देखने को मिलता है, LHDC, V3 support, only on MI9 और MI9T Pro, तो अभी यह भी मेरे पास नहीं है, तो मैं show नहीं कर सकता, वह में पर जो यहाँ पर anti-wending screen है, जो वो था स्वाइब अप जेस्टर है, जो काम नहीं कर रहा था, सम्टाइम, कुछ-कुछ अलग सिचुएशन में, जैसक मैंने प्रिवियस के EU के अपडेट में भी सो किया था, कि यह स्वाइब करने तो काम नहीं कर रहा है, अगर आपने वीडियो वोच किया होगा, तो नोटिस किय स्वाइब के उपर आते हो, अल्टा बैटि स्वाइब अगर यूज करते हैं, तो यहां पर प्रॉलम देहनी को मेर रहा था, तो उसे जो फिक्स कर दिया गया है, अभी फिलाल यहां पर देख सकते हों कि यहां पे मेरा बटन नहीं कर रहा है, तो फिक्स के नाम पे भाई, यहां पर प्रॉलम ही दिखाई दे रहा है, यह फिर से जो हैंग कर रहा है, तो रेटमी का नोट स्विन प्रो डिवाइस एक ऐसा टिवाइस है, जहां पर हमें ऐसा ही प्रॉलम देहनी को मिलता है, किसी भी ओफिस्यल या फिर मोडेट रोम के अंदर, I don't know वाई, यह रैम अधर चैनलोग के अगर हम बात करते हैं, तो आजाते हैं, नेक्ट चैनलोग के उपर, तो हमारा स्क्रीन सूट है, यहां पर, अगर आप अभी तक वीडियो वाच कर रहे हैं, इसका मनला आपको वीडियो के नंतर काफी ज़ड़ा इंट्रेस्ट आ रहा है, यह वीडियो आ ठीक है, तो यहां पर आपको देहनी को मिलता है, अनला चैनलोग है, वो है हमारे टोगल का ओडर, जो कि करेक्ट टरीके से सोर नहीं कर रहा था, अगर हम अपने जो न्यू कंट्रोल सेंटर को डिसेवल करके, ओलड वाले कंट्रोल सेंटर को इनेवल करते हैं, जो कि हमारा जो QS Panel है MIY11 का तो वो जो काम नहीं कर रहा है धंग से जब भी हम डार्क मूड यूज करते या फिर इसे इनेवल करके वापस है जो हम अपने इसे डिवाइस को अपडेट मिला है ना उसकी प्रफोंच इतनी ज़्यादा बेकार हो चुकी है EU के तरब से ओफिस्यल चाइना प्यूल के और से या फिर MIY11 की और से ही क्योंकि MI वाले हैं जो इन्वाइट 10 को अच्छे से हैंडल नहीं कर पा रहे हैं और बहुत ज़्यादा बेकार प्रफोंच देखने को मेरा है मुझे प्रसनली K20 Pro के अंदर Note 10 Pro के अंदर और बाके अधर यूज़स कवे सेम उपिनियन आ रहा है जब से इन्वाइट 10 हमने अपडेट किया है ना फोन बिल्कुली बेकार हो गया है तो आप अपना ओपिनियन ज़रूर सेर करना कि क्या आपको लगता है कि इन्वाइट 10 के वाद आपके प्रफोंच बूस्ट हुई है या फिर आपका भी बेकार हो गया है बताना जरूर ठीक है यहाँ पर जो नया एनिमेशन एड कर देगा है इसके लांचर के अंदर अगर आप इसका लांचर यूज करते हो तो जो ठर्ट पार्ट अप्लिकेशन वगरा है ना उस पर एनिमेशन काम नहीं कर रहा था तो उसे भी फिक्स कर दिया गया है तो यह आपको जो प्लस पॉइ यहाँ पर कॉंटेंट है जो लॉक स्क्रीन पर सम्टाइम और इसका रिगार्डिंग तो उसे भी फिक्स कर दिया गया है उसका रीडेजाइन किया गया अप्डेटर सेशन को जैसे सिमलर है और अप्डेटर सेशन मुझे अभी भी देखनी को मिला है इसमें कुछ भी नया डिक्कत और चेंजमेंट नहीं अंदर आया वहीं पर जो एडप्टेट किया गया है फॉर्स सेटप अप MIY12 यानि आप इस रोम को जैसे फ्लेज करोगे है और फॉर्स टाम जो MI अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए आता है तो वहाँ पर MIY12 का जो लोगो है वो बीच मे चेंज हो गया था उसके color change हो गया तो फिर से old वाले color के साथ डिजाइन किया गया तो यह चेंजमेन को देहने को मिल जाता है तो clock में आपको नया animation दिखाई देता है जब यह आप इस clock को open करते हो तो यह animation देखने में अच्छा लगा, smooth है, सही है वह में पर आगे रहात हैं तो यह जो port room है, notes 7 pro device के लिए यहापे आपको always on का support provide किया गया है, जो कि MIW2L को support करता है जैसा कि आप देख से तो कि MIW2L का मैं भी theme लाल यूज कर पा रहा हूँ, तो यह अच्छे तरिके से काम करता है, कोई भी issue देखने को नहीं मिला बलो तो वीडियो को लोगएरा अच्छे से काम करता है, जबकि यह पहले से pre-rooted मिलता है, जबकि यह जो हमारा official room है, इसमें आपको कोई भी root support देखनी को नहीं मिलता है by default वह यह पहले से मुझे काफी दा बूस्टेट लगा है, क्योंकि प्रिवर्स का EU का update था और MI room का उसमें मुझे डाउन लगा था performance, यहाँ पहले आप देख से तो increase है performance जो की 192122 का है और यहाँ पहले 99997 का है, तो performance इस वार काफी दा बूस्ट किया गया है, जो कि सही है, य दोनों के अंदर, जबकि कुछ और जो Android 10 को सपोर्ट करते हैं, लाइक के 20 प्रो और बाके MI 10, उनमें आपको वाइस चेंजर बगरा भी देखने को मिल जाता है, और कोई फॉन के लिए मैंने वीडियो दिया है, उसमें भी जो वाइस चेंजर है जो अवेलवल है, जबकि य सारे नए आइकन अड़ कर दिये गए है, तब यहाँ पर जितने में अप्लिकेशन है, मैकसिम अप्लिकेशन आपके अटेच हो जाएंगे, वीडियो टूल बॉक्स के अंदर एक प्लस पॉइंट नहीं को मिल गया है, जबकि इस पोर्ट रोम पाई वाले डिवाइस के इस अपडेट के साथ, और अगर आप इससे फ्लैस करते हो, तो कैसा प्रफ्वेंस आपको देहने को मिलता है, आप देख सकते हो कि सबसे नीचे की और है, K20 और MI90, उसका Note 7 देहने को मिलता है, MI8 Pro है, MI8 है, MI9 Pro 5G, MI9AC, MI9, MI Mix 2, MI Note 3, MI का K20 और K20 के बाद है, जो हमारा 90 Pro है उसके बाद हमारा जो HMK 35G, HMK 30, जो कि Poco X2 है, MI6, MI8 Lite, MI9 Lite या CC9, MI Max 3, MI Mix 2S, MI Mix 3, HM Note 5 Pro, यानि हमारा Redmi Note 5 Pro वाइर, उसके बाद यहाँ पर देहने को मिलता है, HM Note 7 Pro, जो कि मैं विफलाल यूच कर रहा हूं, और वहाँ पर MI10 Lite Zoom, उसके बाद MI6, X, MI8 Explore, MI8, MI का Note 10, इन डिवाइसे को यह सपोर्ट करता है, जो कि 26 है, और एक और पोर्ट रोम यहाँ पर आ गया, जो कि Note 4 है, तो 27, और जल्दी आपको Poco A1 का भी अपडेट रहने को मिलेगा, तो यह हो गया 28, तो इन सभी के वीडियो आपको जल्दी मिलने वाला है, तो अस्ते टून करें, और वीडियो पसंद आया हो, इन्फो अच्छा लगा हो, तो एक थमस अप देना ना बूले, तो मेलते निक्ट अब्लेट में कुछ खास इंटरेसिंग से फीचर्स के साथ, तब तक लिए, बाबाए